प्यारे विद्यार्तियों वे प्रतिभाग्यों नमस्कार। मैं व्याक्याता सांदिलाल विश्णोई अपने यूट्यूब चैनल SLB हिंदी ट्री की व्याक्रणेम काविशास्तर पर आपका हरतिक स्वागत करता हूँ। पीछे के जितने भी परकरण पड़े उनमें हमने सब्द विचार के बारे में पड़ा और सब्द विचार में विकारी हो रहे हैं विकारी शब्दों का विस्ता से हमने अद्धिन किया और जरूर वे चीज़ आपको सई डेंस से समझ में आ गई होगी। और अब मैं यहाँ पर आपसे निवेदन करना चाहूँगा कि आप व्याकरण एगे साविस है कि उसमें अधीक शयदी का आप अपने शब्द बंडार को मजबूत करें आपको निश्चित तोर पर वैसी चीज है वो समझ में आएगी आपको अपने आपको पैचानना होगा और का भी गया है कि अपना मुल्य समझो और विश्वास करो कि तुम संसार के सबसे मैत पूर्ण व्यक्ती हो यदि ऐसा आप मान लोगे जिस दिन ये बात आपके जहन में बढ़ जाएगी तो आपको हर चीज निश्चित तोर से याद रहेगी तो आज अपन पढ़ रहे है व्यक्रण का ही सीरशक है और व्यक्रण का सीर्शक है भासा homeland व्यक्रण सबसे बड़ी दिखत ये होती है कि कोई सीधा सा पूस लेएक व्यक्रण क्या है तो अपने उसका एक संतुष्ट जवाब नहीं दे पाते हैं तो यहाँ पर बासा और व्याकरण के बाद हम पढ़ेंगे वर्ण विचार और इसे आगे सब्द विचार हमने पढ़ी लिया है तो बासा क्या है बासा सब्द संस्कृत की बास दातू से व्यत्पन है और बास का आर्थ क्या होता है प्रकट करना यानि वह सादन या वह माद्यम जिसके द्वारा हम अपने मनों बावों को प्रकट करते हैं और दूसरों के मनों बावों को हम समझते हैं तो वह जो विचार विनिमे का माद्यम है वही क्या है बासा अपने बावों को दूसरों तक पहुंचाना या प्रकट करना दूसरें के भावों को समझना यानि ये बीज में जो माद्यम है जो विचार बिन्यमे का सादन है वह ही क्या है भासा है अब भासा में सबसे पहले अपना बात करते हैं किसकी वर्ण की वर्ण माला में या व्याकरन में सबसे छोटी इकाई होती है यहाँ पे आपके लिए एक और के लिए कर दू कि लिखित रूप में इंदी की सबसे चोटी इकाई है वो वर्ण और सबसे चोटी इकाई की बात करें तो वो इकाई होगी धवनी पासा की सबसे चोटी इकाई धवनी और येदि आप से पूछ लिया जाए कि लिखित रूप में बासा की सबसे चोटी इकाई क्या है तो वो क्या होगी? और दवनी को ही अपन क्या कहते हैं कहने का रती है कि जब हम बासा का परियोग वागिंदरिय द्वरा करते हैं तब तो वह कहलाती है दवनी लेकिन जब उसको अपन लिखते हैं तो लिखित रूप में वही दवनी क्या कहलाती है वर्ण कहलाती है अब अपन पढ़ते हैं कि बासा में या व्याकरण में मुझ्छी ते किन तत्वों की विवेचना की जाती है तो बासा किसी बासा के व्याकरण गरंद में इन तीन तत्वों की विशेश महता रहती है जिश्वर चर्चा होती है जिसमें एक है वर्ण विचार, सब्द विचार और वाक्य विचार सब्द विचारम पुरा पढ़ चुके हैं यagitि आपका इसको विस्तरित अध्यन करना हो तो आप इस वीडियो की डिस्कृप्सन में जाकर संपूर्ण सब्द विचार के बारे हम पढ़ सकते हैं आज हम पढ़ रहे हैं वर्ण विचार और आगे की वीडियों हम पढ़ेंगे बाक्य विचार हिंदी विश्व की सभी वासाओं में सर्वादिक वेग्यानिक वासा है सरवदिक बेग्यनिक बसा की बात करें तो वह इंदी है और इंदी में मूल रूप से कुल वरणों के संग्य मानी गई है चवालिस जिसको अपना दो बागों में बाण सकते हैं एक का नाम दे सकते हैं स्वर और दूसरे का नाम है वियंजन तो ये इंदी बासा के वरण है वो दो बागों में वीबाजीत है स्वर और वियंजन अब स्वर क्या है स्वर एसी दवनिया है जिनका उचरण करने में अन्य किसी दवनिय की आवसकता नहीं होती उन्हें क्या कहते हैं स्वर कहने का आरतिया है कि ये सोतंतर ही का ही है स्वर है वो क्या है स्वतंतर है इनका उचारण में किशी अन्य स्वर की या व्यंजन की आवसता नहीं होती और इनकी संक्या होती है कितनी 11 स्वरों की संक्या कितनी 11 ऐसे लगा कर संस्कृत के री तक अब संस्क्रित में एक सब्द और आता है एक वरण और आता है लिरी जो अपने हिंदी में यहां पर प्रियुकत नहीं होता है लेकिन ये री और लिरी मुख्य रूप से संस्क्रिप्ट के हैं तो ये 11 स्वर हो गए अब इन स्वरों को भी विस्तार रूप में देखें तो इन स्वर है इनको भी दो बागों में बांटा गया है जिसमें एक है रस्व स्वर और एक है दिर्ख स्वर यनि अपने इसको कह सकते हैं लगू और दूसरे को गुरू लगू और गुरू भी कह सकते हैं रस्व और दिर्ख भी कह सकते हैं छोटा और बड़ा भी कह सकते हैं कहने मैं आपको रहस्वर दिर्ग मंत्र बता दूँ ए, ई, उ और री ये चार क्या है? चार है वो है रहस्वर और साथ है वो है दिर्ग सवर इनका भी अपना आगे एक्स्प्लेंड पढ़ते हैं रहस्वर दिर्ग कौन कौन से है? यहाप आप देखिए कि जिन सवरों के उचरण में आप एकसा क्रत कम समय लगे उन्हें अपनी क्या कहते है? रहस्वर जिसे ए, ई, उ, और यहापर एकरी ए, उ, ए, उ, और री ये चार होगे रहस्र और जिन सवरों के उचरण में अधीक समय लगे कि यानि रस्व सवर की मकाबले, अधीक लगे उन्हें उपड़ कहते हैं, दिर्ग सवर, जिसको बड़ा भी कह सकते हैं, गुरू भी कह सकते हैं, इन्हें मात्रा दोरा भी दरशाया जाता है, ये दो सवरों की मेल से बनते हैं, मतलब, जो दिर्ग सवर है, वो क्या होते हैं दो स्वरों के मेल से बनते हैं जैसे आप प्लस ऐसे आ कर दोगे तो आ क्या हो गया दिर्ग स्वर हो गया और इन्हें स्यूक्त स्वर भी का जाता है यह बात भी आप ध्यान रखें कि जो दिर्ग स्वर है साथ साथ दिर्ग स्वर है उनको क्या जगा का जाता इसी हो उक्तावर क्यों? क्योंकि वो दो सवरों की मेल से बन रहे हैं जैसे आप देखिए मतलब ये तीन-तीन-चे और साथ ये साथ असे हैं जो किनी दो सवरों की योग से भने हैं और सवरों को मातरा में इस परकार दर्शाया जाता है जैसे है इस इस तोर पर इसकी कोई मात्रा नहीं होती फिर आप बात करोगे आ की तो आ की एक मात्रा होती है एक चोटी मात्रा है इस परकार है ये सब की जो मात्रा है वो दर्शाई जाती है जो वर्णों पे लगती है अब दूसरा बेद आता है वो आता है वियंजन का मिया सवरों की साहतार से बोली जाती है उन्हें वियंजन कहते हैं जैसे कै बोलते हैं तब कै के लिए हम प्लस में ए स्वर मिला के बोलते हैं यानि इसका कोई सवतुनतरस्ति तो नहीं है इसका कोई उचारण नहीं है इसका कोई अर्थ नहीं है जब तक साथ में स्वर नहीं म कै का मतलब इसके साथ में क्या मिलावा है ई वरणा कै क्या रहा गया अलन्ट वियंजन को पाँच वरगों तता इस परश अहलिकल अंतस्त एवं उसम वियंजनों के रूप में बन्ता गया है पाँच वरग का मतलब है कचटत और प कहने करता है क च ट त और प मतलब कुल मिला के कितने होगे 25 फिर अंतस्त होगे 4 और उस्म भी होगे स और ह 4 मतलब 4, 4, 8, 25 और 8, 33 इस परकार ये कितने होगे व्यंजनों की सेंग्या कितनी होगी 33, अब ये 33 कौन-कौन से है इनमें सबसे पहले आता है व्यंजन किस परकार के होते हैं इसपर्शी इसपर्शी इन क्या है जैसे कवर्ग कैसे लगा कर हड़ा तक चवर्ग चैसे लगा कर यह तक और इसके बाद टवर्ग पूरा तवर्ग पूरा और पवर्ग पूरा इस परकार इसपर्शी व्यंजन है इनकी संक्या एक तरीके से देके तो कितनी हो गई इस पर शीव एंजिनों की संक्या हो गई 25 अब है अंतस्त अंतस्त कौन कौन से है य, र, ल, और व य, र, ल, और व इनको क्या का जाता है अंतस्त क्यों का जाता है कि ये गले के मद्य से बोले जाते हैं अंतस्त यह व यह रह लह व यह पर एक आप विशेस्तोर पर नोट लगा कि मैंने इसलिए दर्शाया है कि संस्कृत में जब माहे सर्शुत्र अपन पढ़ते हैं तब यह रूप थोड़ा अलग होता है जैसे यह रह लह वह कह दिया लेक क्योंकि यह संस्कृत में माहे सर्शुत्र आपने पढ़े हैं वहां पर चलता है यह वरत लण तो यह सही है दूसरे बात करें उस मियंजन की तो उस मियंजन है वो चार होते हैं स स स और ह मतलब इनका भी उचाण इस्तान है जैसे तालू है सैका फिर मुर्दा है या फिर दं बनता है तो इनका उच्छाण अलग अलग इसके बाद आते हैं स्यूंकताकसर उन्ह चौवारीस के बाद इग्यारा तेतीस के बाद स्यूंकताकसर आते हैं वो इंडी में कितने माने गई हैं सत्र और ये मतलब कर और सय के मेल से बंद रहा है तर और रह के मेल से बंद रहा है अब देखो यहां पर गय में क्या होता है कि लोग गय और ये से बना देते हैं गय और ये से गय बना देते हैं जब कि ये बनता किसे हैं जै और ये से बनता है इस बात काफिसे तोर पर दियांद रखें इसके अलावा एक सियूख तोर आता है जैसे सरह तो वो बनता है सह और रह के योग्ज तो स्रह बन गया अब इंदी वर्ण माला में इस परकार कुल 11 स्वर 33 विंजन कुल मूल वर्ण हो गए वो कितने हो गए 44 और 3 श्यूंक ताकसर हो गए इसके अलावा इंदी में और क्या चलता है कुछ आगत दवनिया होती है जैसे क, ख, ग, ज, और फ ये पांच अर्बी और फार्सी से आई वोई आगत दवनिया है या आगत वर्ण है इनको आप देख लें एक बार क, ख, ग, ज, और फ इनको भी जब इनके शाथ मिला दिया जाता है तो ये हो जाते हैं और एक, ध, और ड, इनको भी अलग से माना जाता है जिनके नीचे नुक्ता लगावा है तो इस परकार विस्तारित रूप में देखें तो हिंदी में कुल वर्णों की संक्या आजकल बताई जाती है वो कितनी आती है बावन, कुल की बात करें तो मूल की बात करें तो कितनी 24 अब वर्णों के उचारनिस्तान क्या है उचारनिस्तान ये विसेश रूप से बात देखें तो टोपिक संस्कृत का है और मैं भी संस्कृत का विद्यारती रहा हूँ तो आपको यहाँ पर भी यह चीज क्लियर कर दूँ कि इन वर्णों का उचारनिस्तान चाहि स्वर है चाहि वेंजन है तो इनका उचारनिस्तान यहाँ पर देख लिए कि मैंने यहाँ पर बताया है और उसमें वर्ण क्या है उचारनिस्तान क्या है वर्ण क्या है उचारनिस्तान कौन सा है और वरण धौनी का नाम किया तो देखिए अ, आ और पूरा कैवरग और विसर्ग इनका उचारन स्तान है कंट कौमल तालू यानि ये कंट से बोले जाते हैं इसलिए इनको कंठी धौनी का जाता है मतलब स्वर के सुरुआती दो कैवरग पूरा और विसर्ग बात करें दो नमर की मतलब ए, आ के बाद इ और इ आगामी स्वर्दो है वो पूरा चैवरग ये और से इनकी अचारन स्तान है तालू संस्कृत में शुत्र होता है इच्चुई शानाम तालू तीन नमर पे है री आ, आ, ए, ए के बाद क्या आता है री, आप इनको कर्मवाज याद कर लें री, टैवरग पूरा चैवरग के बाद टैवरग आता है ये के बाद रे आता है और से के बाद से आता है तो ये पूरा है रिटूर शानाम उसका होता है मुर्धा और धवनी का नाम मुर्दनिय चार नमर पे ल्री है री के बाद ल्री आता है टैवरग के बाद टैवरग आता है ये रे के बाद ले आता है और से के बाद से आता है तो ये कर्म वज़ चीजें चलेगी और इनका नाम क्या है ल्री तुल्शा नाम दंता होट, इसके बाद आप देखेंगे 6 नमबर पे, तो 6 नमबर पे क्या है, अंग, यह, न, न, म, मतलब यह नाक से उचारण हो रहा है इनका, इसलिए इनको नासीका से है, और नासीक की का जाता है, ए, अई, बोलके देखे, ए, अई, मतलब कंट और तालू, दोनों का परियोग हो रहा है, तो इनको का जाता है, एतोदो कंट तालू, कंट तालू भी दमनी होगी, ओ, ओ, कंटोस्ट, कंट और होट परियोग हो रहा है, तो यह कंटोस्ट हो गया, और व, व हैसा सब्ध है, जि इसको क्या कहेंगे अपन दंतोष्ट नोट अनुनासिक वरणों का उचारनिस्तान जैसे यहाँ पर आपने देखे अनुनासिक वरण इनका उचारनिस्तान अपने वरग के साथ जैसे यह जितने वरग थे अपने वरग के साथ नाक भी होता है मतलब नासी का तो है लेकिन ये अपने अपने जो वर्ग है जिसे कैवरग का ये था कंट ये चैवरग का ये था तो ये भी इनके साथ आएंगे तो ये बात थी इनके उचान स्तान की उचरन इस्तान के बाद अपनागी पड़े जिसे है है तो है का अली जीविया जीविया का जो नीचे का सिरा है वो है का उचरन इस्तान होगा अब यहां पे आपके लिए में कुछ किलिए कर दूँ कि अनुनासिक दोनियों के उचरन में वरण विसेश का उचारन स्थान के साथ नासी का भी योग रहता है अता है नासीक का अनुनासीक वरणों को उचारन स्थान और उश्वर का उचारन स्थान नासी का भी होगा जैसे कया का कंट भी होगा, हड़य का कंट भी होगा और हड़य का नासी का भी होगा जैसे अंग में कंट और नासी का दोनों का योग होता है हता इसका उचारने स्थान कंट नासी का होगा अनिनासीकों के उचारने स्थान दो होते हैं यह आप फिसेस तोर पर ज्यान नहें कि अनुनासीक वरान है उनके उचारने स्थान अपना वर्ग और नासी का मतलब दो होते हैं उचारण की दर्ष्टीशी व्यंजनों को आठ बागों में बांटा गया है अब व्यंजन है उचारण की दर्ष्टीशी कितने बागों मांटा गया है आठ बागों एक है इसफर्षी मैंने आपको बताए कि जिन वेंजनों के उचरण में फेपडों से छोड़ी जाने वाली आवा वाग यंतर के किशियाविया का इसपर्ष करती है मतलब फेपडों से जो आवा आती है वो अपने वाग यंतरों का कहीं न कहीं इसपर्ष करती है फिर बार निकलते हैं उनको अपने कहते हैं, इस्पर्शी, जैसे इस्पर्शी, कख, गग, टठ, डढ़, तथ, दध, और पफ, बभ, मुल रूप से यही पाने जाते हैं, इस्पर्शी, इसके बाद आते हैं, संगर्शी, शब्दों से पता लग रहा है, संगर्शी क्या है, क जैसे स, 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 ह, ख, ज, और फ, ये क्या हो गए? संगर्षी हो गए. अब इसके बाद है सपर्ष शंगर्षी, सपर्ष शंगर्षी कौन-कौन से है? कि जिन व्यंजनों की उचारण में सपर्ष का समय बहुत कम हो जाता है, आप एक सा करते हैं, सपर्ष है, वो बहुत और जह ये कि सरोणी में आते हैं? इस पर्ष, संगर्शी की सरोणी में उसके बाद है नासीक्य है नासीक्य जेसे सब्द पता लग रहा है अवा है वो नाक से निकलेगी और ये होते हैं जो अनय ये, अनय, न, और मैं ये किसमें आएंगे नासीक्य में अब एक सब्द होता है बहुती महत्पुन सब्दे आपके लिए ये दोनों सब्दा आपके लिए बहुती महत्पुन है पार्सविक और प्रकंपित और उत्तक्सित जिनके उचरण में जीविया का अगला बाग मशूड़िशे चूता है और आवा पार्सव आसपास से निकल उन्हें कहते हैं पार्स्विक जैसे ल, तो ले में जीविया है, वो मशूरू को चूती है, परकम्पित जिन वियंजनों के उचारण में जीविया को दू-तीन बार कमपन करना पड़ता है, उन्हें कहते हैं परकम्पित जैसे र, रे बोलने पर जीव में एक कमपन होता है, उ मतलब जीव जटकेशे इनको फैंकती है इसके अलावा अगला भेदाता है संगर्षीन का संगर्षीन क्या है कि जिन दवनियों के उचरण में आवाब बिना किसी संगर्ष के बार निकलती है वे दवनिया होती है संगर्षीन मतलब कोई वागी अंतर से ज्यादा इसपर्ष न बहुत ही महत्पुन, आपके लिए यह वरन है कि किन वरनों को अर्ध स्वर भी का जाता आ? अब यहां पे आप देक ही नोट, इसके अत्रिक्ता स्वर तंतरियों की इस्तती और कमपन के आधार पर और वरणों को घोस और एगोस में भी बांटा गया है कौन से वरण घोस है और कौन से वरण एगोस है घोस क्या होते है और एगोस क्या होते है गोस का आर्थ होता है नाद और एगोस का आर्थ होता है बिल्कुल सांत तो ये क्या है ये भी अपन पढ़ते हैं गोस, गोस का आर्थ होता है नाद या गूंज, जिन वरणों के उचारण करते समय गूंजो, सुर्त अंतर में कम पनो, उन्हें क्या कहते हैं गोस, ये सबी वरणों के अंतिम तीन अक्सर, जैसे कैवरग है कैवरग के अंतिम तीन, यानि का और खै को छोड़के ग, ग, और अं किया है, मतलब कुल मिला के ये कितने हो गए, बीस, बीस क्या हो गए, गोस, गोस के बाद आप देखिए, एगोस, एगोस में क्या है, कि इन वरणों के उचारण में प्राण वायू में कमपन नहीं होता, थाए इन में कोई गूंज नहीं होती, इसलिए ये क्या होते हैं, ए गोस, यानि काख, चच, टठ, तथ, पफ, स, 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 और है, गोस में आ गया, तो इनकी संक्या कुल हो गई, तेरा, मतलब उपर संक्या हमने पड़ी कितनी, बीस, और ये हो गई, तेरा, कुल मिला के कहने का आरतिया है कि व्यंजन है, वो गोस और एगोस की दरश्टिशे कितन आदार पर, सुरत, तंत्रिकी, इस्तति और कमपन के आदार पर, यानि उनमें गूंज और एक तरीके की ना दोती है उसके आदार पर, तो उनके आदार पर हमने पड़े गोस और एगोस, तो इसमें आप किलिर कर लें कि पर्थम दो होंगी, वो आ जाएंगे एगोस में, अ अब इसके अतिरिक्त, स्वास वायू के आदार पर, वरणों के दो बेद होते हैं, स्वास वायू, यानि जिस प्रकार अपनी स्वास निकलने की गती होती है, कम और जदा, यानि प्राण, सांस का मतलब, आप प्राण मानलो, जहाँ पर सांस अधीक मात्रा में बार निकले, तो महाप्रान हो जाएगा और कम मात्रा में निकले तो अलप्रान हो जाएगा तो अलप्रान और महाप्रान क्या है कि जिन वरणों के उचरण में सांस वायू कम मात्रा में बार निकले कम मात्रा में मुक वी वर्षे बाल निकलती है ये सबी वर्गों के पहले तीसरे और पांचवे वर्ण होते है मैं यहाँ पर आपसे ये निवे दिन करना चाहूँगा कि आप अलपराण महापराण गोस हो रहा है गोस इसकी अलग से तालिका बना कर इसको आप समझ ले क्योंकि इसमें क्या होगा अलपराण में पहला तीसरा और पांचवां कहने कारती है कि हर वर्ग का विसम हर वर्ग का विसम है वो किसमें आ रहा है अलपराण में और उसका सम यानि दो और चार वो किस में आएगा महाप्राण में तो ये कगड इस परकार मैंने तीन-तीन के फिर जोड़े बने हैं आपके लिए तीन-तीन के मैंने फिर जोड़े बने हैं तीन-तीन-तीन-तीन तीन-तीन मतलब ये कितने होगे? पंद्रा होगे अब इसके अलावा यर लव ये होगे और सभी स्वर बहुती मैत पूनाय की अक्सर पूछ लिया जाता है कि सभी स्वर प्राय होते हैं तो सभी स्वर प्राय अल्प प्राण होते हैं तो ये इसकी स्रेणी में आगे तो कुल मिला के ये कितने होगे तीस ये होगे तीस इसके ब परतिय एक बर्ग का दूसरा और चोथा और स, स, स और है ये क्या है? महाप्राण, ये कुल कितने हो गए? जोड़े बना के देख लिए आप दो, दो चार, दो चै, दो आट, दो दस, दस और चार, चावदा मतलब महाप्राण, ये संख्या कितनी हो गई? चावदा, अलब प्र सयोग रहता है, मतलब नासी का सब्द आ गया, अनू पलस नासिक, तो नाक का सयोग रहता है, इसलिए इनको चंदर बिंदु लगा है, तो उनको अपन क्या गएंगे, अनू नासिक, क्योंकि उनके उचरन में नासिका का योग रहता है, तो वो कहलाएंगे अनू नासिक, फिर इंदी बासा के इसंदर में मैंने आप कोई यहां पर कुछ जानकरी के लिए किलिए है, वो क्या है, कि की राष्टर बासा नहीं होकर राजबासा है, सविधान की मानिता देखें, सविधान की नियमों को देखें, तो उसमें उलेक बारत की राष्टर बासा के तोर पर इंदी का नहीं है, बलकि किस की आदार पर है, राजबासा के आदार पर, अनूचे 351 कहता है, कि राजबास बनाने का संकल्प रखा गया है अनुचे 391 में हिंदी को राष्टर बासा बनाने का संकल्प रखा गया था जबकि वर्तमान में ये राष्टर बासा नहीं होकर क्या है अपनी राजबासा बासा क्या है? बासा एक अरजित संपती है बासा एक सामाजी के गुण है और बासा देश के जन जीवन और संस्कृति की पैचान है और इसलिए हमारी बासा जो हिंदी है इस पर हमें गर्व है अभिमान है ये था वर्ण विचार और बासा के बारे में एक तरीके से आपके सामने संक्सित सहज और सरल बासा में रखावा विवरण मुझे पूरा यकीन है कि आपको ये वर्ण विचार और भासा और विव्याकरन के बारे में दी हुई मेरी जानकरी बहुत ही सही डंग से आपको समझ में आई होगी यदि आपको ये सही डंग से समझ में आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर अपनी राय जरूर दें और मेरा पने निवेदन रहेगा कि आप इस चैनल को अधीक से अधीक लाइक सेर और सब्सक्राइब करना ने भूलें अधीक से अधीक मित्रों तक पहुंचाएं और सब्सक्राइब करने पर गंटी का बटन जरूर दबा लें ताकि जैसा ही कोई मेरा वीडियो यूटूब पर अपलोड हो तो वे तुरंत आपके पास में पहुंचाएं आपके उजुल भौशी की सुबकावना के साथ आपका अपना प्राध्यापक सांति लाल विश्णोई जय हिंद जय भर्त